वेल्कम श्टूरेंज हम एक प्रैक्टिकल करेंगे जिसके अंदर हम konvex Lens की focal length findings करेंगे parallax method को इस्तमाल करते हुए konvex Lens को आप यहाँ पर देख सकते हैं कि konvex Lens इस शकल का होता है यानी दरम्यान से मोटा होता है और किनारों से पतला होता है जब convex lens में से light rays गुजरती हैं तो convex lens उन light rays को converge करता है Converging से मराद यह है कि जब यह light rays एक convex lens के अंदे से गुजरती है तो उन सब light rays की direction इस तरह से change होती है कि वो सारी light rays एक नुकते यानि एक point पे जाके मिलती है और उस point को principal focus कहा जाता है Convex lens के optical center से लेके principal focus तक का जो distance होता है यानि length होती है उसे focal length कहा जाता है तो इस practical में हम convex lens की इस focal length को find out करेंगे और उसके लिए हम parallax method इस्तमाल करेंगे Parallax method से मुराद यह है कि हम convex lens की एक तरफ एक upright needle रखेंगे जिसको हम object needle कहेंगे तो convex lens की मदद से इस object needle का image दूसरी तरफ बनेगा जो के inverted image होगा अब जहां पर यह image बनेगा वहां पर हमने एक और needle रुखी वी होगी जिसको image needle कहेंगे हम अब हम यहां से जब देखेंगे तो हम यह note करेंगे कहां पर object needle के image की tip और image needle की tip आपस में मिल रहे हैं यानि के जॉइन कर रहे हैं और जब हम अपनी आँख को दाएं से बाएं या बाएं से दाएं लेके जाएं तो हम नोट करेंगे कि ये image और ये needle इन दोनों की tips आपस में मिली रहेंगी तो यही तरीका कार इस्तमाल करते हुए कि हम convex lens की focal length को find out करेंगे और इस तरीके को parallax method कहा जाता है इस practical को हम इन steps में करेंगे कि सबसे पहले हम देखेंगे कि हमें क्या-क्या चीज़ें यानि क्या apparatus चाहिए practical करने के लिए फिर हम इस practical को करने का तरीका discuss करेंगे जिसके दोरान हम कुछ measurements लेंगे जिनकी मदद से जब हम calculations करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारे पास result में convex lens की focal length क्या आई है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें क्या-क्या apparatus चाहिए होगा इस practical के लिए सबसे पहले हमें एक duster चाहिए होगा यानि कि cotton का कपड़ा जिससे हम lens के उपर से dust साफ करेंगे इसके इलावा हमें एक convex lens चाहिए होगा convex lens के लिए हमें lens holder चाहिए होगा दो upright needles चाहिए होगी और इसके इलावा हमें चाहिए होगा optical bench जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके बाद हम practical को start करते हैं तो सबसे पहले हम lens को उसके holder में अच्छी तरह से fix कर देंगे ताके practical के दौरान अपनी position से ना हिले इसके बाद हम duster लेंगे यानि के cotton का कपड़ा और उसकी मदद से इस lens को अच्छी तरह से साफ कर देंगे ताके इसके उपर कोई dust ना रहे जब हम lens को उसके holder में fix कर रहे होंगे तो हमने इस बात का ध्यान रखना है कि जो upright needles हैं उनकी tip और lens का center एक ही line में आ रहे हों जैसे कि आप इस diagram में देख सकते हैं कि needles की tips और lens का जो center है वो एक ही line पे आ रहा है इसके बाद हम convex lens की distance method यूज करते हुए approximate focal length find out करेंगे उसके लिए हम एक board चाहिए होगा जिसकी सता हलके रंकी हो और साफ हो ताके हम इसके उपर बनने वाले image को अच्छी तरह से देख सकें board के बजाए हम एक दिवार भी इस्तमाल कर सकते हैं जिसकी सता हलके रंकी हो और उसकी सता साफ हो तो इस method के लिए हम एक distant object यानि कि ऐसी चीज को note करेंगे जो काफी फासले पे मौजूद हो इस lens से तो यहाँ पे हमने एक दरخت को distant object के तोर पे लिया है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस convex lens की मदद से इस दरخت का एक image बन रहा है इस board पे जो के inverted है तो इसके बाद हम इस lens को या फिर इस board को इस तरह से आगे पीछे move करेंगे कि हम देखेंगे किस position पे हमारे पास इस दरخت का गहरा यानि के dark और sharp inverted image बन रहा है तो फिर जिस position पे हमारे पास इस sharp और inverted image बन रहा है इस दरخت का वहाँ पे हम इस board को रोक लेंगे या फिर इस lens को रोक लेंगे तो फिर हम इस lens और इस board के दरमयान में length को find out करेंगे जो के हमारे पास approximate focal length आएगी यहाँ पे मैंने ये approximate focal length लिख ली है जिसको मैंने अफसे denote किया है जो मिसाल के तोर पे मेरे पास आई है 10 cm इसके बाद हम दोनों upright needles लेंगे जिन में से एक needle image needle होगी और दूसरी needle object needle होगी इनको differentiate करने के लिए हम कागस के उपर i और o लिखेंगे और उनको हम इनके उपर squash tape की मदद से लगा देंगे ताके हम इन दोनों needles को easily differentiate कर सके एक दूसरे से तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने दोनों needles के उपर आई और o paste कर दिया है इसके बाद हम lens holder में लगे lens को optical bench के उपर रखेंगे जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद हम object needle को lens से कुछ फासले पर optical bench के उपर इस तरह से रखेंगे कि object needle और lens के दरमयान में फासला approximate focal lens से थोड़ा सा जादा हो इसके बाद हम lens के दूसरी तरफ image needle को रखेंगे और image needle को lens से इतने फासले पर रखेंगे कि फासला approximate focal lens से जादा का हो अब हमने optical bench पे जिस तरफ image needle रखी है वहां से हम देखना शुरू करेंगे तो हमें object needle का image नजर आएगा जो के inverted होगा तो हम image needle को आगे या फिर पीछे इस तरह से करेंगे कि हम देखेंगे कि वो कौन सी position है जहां पे object needle का image का tip और image needle की tip आपस में मिल रहे हैं तो आप यहां पे देख सकते हैं कि ये हमारे पास image needle है जो नीचे की तरफ हमें नजर आ रही है ये image needle है और हमें lens की मदद से object needle का image नजर आ रहा है तो यहां पे हम देख सकते हैं कि object needle की image की tip और image needle की tip आपस में join हो गई है इस position पे जिस position पे अभी हमने image needle को रखा है तो हम यहां पे देख सकते हैं कि जब हम अपनी आँख को दाएं से बाएं या बाएं से दाएं की जाने पले के जाएंगे तो हम देखते हैं कि इनकी टिप्स आपस में जुड़ी रहेंगी और सासत मूफ करेंगी यानि कि हमने पैरलक्स को रिमुफ कर लिया है तो इमिज नीडल की जिस पॉजिशन पे हमाया पास पैरलक्स रिमुफ हुआ है तो हम उस पॉजिशन को नोट कर लेंगे अब हम object needle, lens और image needle की positions को note करते हैं तो जिस जगा पे ये तीनों हमने optical bench पे रखे में हैं वहाँ पे मैंने ये निशान लगा दिये हैं ताके हम easily इनकी position को note कर सकें तो हमारे पास जो object needle है वो आ रही है 29.5 cm पे lens की position हमारे पास आ रही है 50 cm और image needle की position हमारे पास आ रही है 70.3 cm यहाँ पे हमने इन positions को note कर लिया है जहाँ पे object needle की position को मैंने और से रही है 29.5 cm lens की position को मैंने L से रही है 50 cm image needle की position को I से रही है 70.3 cm अब हम distances find out करेंगे जिन में से P distance छो कर रहा है object needle और lens के दरम्यान में distance को यानि के distance O L को तो उसके लिए मैंने lens के distance में से object needle के distance को minus किया है क्योंके lens की जो हमारे पास measurement आई थी position की वो जादा value की है तो यहाँ पर में पास 50-29.5 दे देगा 20.5 cm इसी तरह से Q distance हमाँ पास वो distance है जो के lens और image needle के दरम्यान में है यानि के distance I L तो इसके लिए भी मैंने image needle आई की जो measurement आई थी उसमें से lens की position L को minus किया है क्योंके image needle की position की value हमारे पास जादा है तो यह हमारे पास 70.3 में से 50 minus किया तो मेरे पास आगा 20.3 cm अब हम focal length find out करने के लिए formula यूज करेंगे जो के होता है F is equal to P multiplied by Q divided by P plus Q तो यहाँ पे जब मैंने values put की और मैंने calculator की मदद से calculation की तो मेरे पास focal length आ रही है 10.1 cm इसी procedure को repeat करते वे मैंने दो दफाव और measurements ली है लेकिन उन measurements के लिए मैंने object needle को different positions पे रखा जैसे के आप यहाँ पे देख सकते हैं के मैंने second time 29.6 की position पे रखा और third time मैंने 29.7 की position पे रखा और फिर मैंने measurements ली तो यहाँ मेरे पास final में 3 focal lengths आई है तो यह focal lengths जो हमारे पास 3 measurements की मदद से आई है इन तीनों को add करके मैंने divide किया 3 से तो मेरे पास mean focal length आ जाती है जो क्या आती है 10.1 cm तो यह हमारे पास parallax method इस्तेमाल करते वे mean focal length आई है तो यहां पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास parallax method की वज़ा से जो focal length आई है और जो हमारे पास distance method इस्तमाल करते वे focal length आई थी इन तोनों की values approximately equal हैं तो यहां से हमें पता चलता है कि हमने measurements और calculations बिल्कुल ठीक से की हैं तो I hope स्रोनिश के आपके practical अच्छे से समझ आ गया होगा